तो भाई तुमको वीडियो की शुरुआत में ही एक बहुत बड़ा जटका दे दूँ देखो यह तो तुमको पताई है कि हाली में इंडिया ने आइलैंड के खिलाफ T20 वर्लकप 2024 का जो अपना पहला मैच खेला था जिस मैच में रोहिश शर्मा ने शांदार अर्श तक अगले मैच में आऊंगा लेकिन कल के दिन एक खबर सामने आती है कि रोहिश शर्मा पाकिस्तान की खिलाफ होने वाले मैच को मिस्स कर सकते हैं देखो अगर तुमको सिर्फ यही सुनके छटका लगया है कि रोहिश शर्मा पाकिस्तान की खिलाफ होने वाले मैच को मिस्स कर इस पूरी ही कहानी के पीछे का रीजन है गुमरा की पतनी संजना गडेशन। लगता है कि भाई संजना ने जो लिखा है उसका T20 World Cup से दूर दूर तक कोई लेना दिना नहीं है क्योंकि कुछ दिन पहले जस्पी दुमरा ने भी अपने इंस्टा काउंट पे पोस्ट डाली थी जहां उन्होंने लिखा था I am ready for the toss तो ऐसा लग रहा है कि संजना ने कहीं न सीवते जो हैं वो पाकिस्तान का फीचा छोड़ी नहीं रही है हाली में USA ने पाकिस्तान को हरा के इतना बेज़त किया कि पूरी दुनिया में उनकी ट्रॉलिंग हो रही है लेकिन उससे भी बड़ा मसला तब हो गया जब पाकिस्तान के ही एक प्लेयर पे बाल टेमपरिंग का इल्जाम लगा क्या है पूरी कहानी हो तो मैं आपको बताऊंगा ही लेकिन उससे पहरे भाईया जल्दी से जाए डिस्क्रिप्शन और पिन कंड में दियो ही लिंक से जल्दी जाके प्रिंस भाई की टेलीग्राम चैनल को जॉइन करिए क्योंकि कल की दिन भाई भली नहीं खेल रही थी लेकिन उसके बावजूद भी हर मैंच में जितनी प्रिक्शन दी टॉप नौट जिस प्लियर को लेके कहा कि यह रन मारेगा उसने लिकेट लिये जो-जो रिजल्द जिस जिस मैच में बताया ऑन दा पॉइंट बताया इसलिए कहता हूं भाई ज्यादा सोचने का नहीं, सीधे जाने का डिस्क्रिप्शन और पिन करेंट में दिये वे लिंक से प्रिंस भाई के टेलीग्राम चिनल को जॉइन करने का क्योंकि वो जो एकुरेट प्रिटेशन यहां पे दे रहे हैं का समसे भाई उन प्रिटेशन का इस्तमाल करके तुम फेंटेसी टीम बनाके या फिर किसी प्लेटफॉर्म पे जाके प्रिटिक्शन करके इतना चाप सकते हो कि तुम्हारा दिमाग सोच भी नहीं सकता तो फिलहाव ज्यादा सोचो भी मत एक बार जाके बस जैसा मैं कहता हूँ कि टेलीकरांग से चॉइन करके देखो उसके बाद तुम्हें खुद समझ में आ जाएगा कि वहाँ पे किस लेवल का बवाल मसता है खिर जैसा मैं कह रहा था कि भाई मुसीबते जो हैं वो पाकिस्तान के लिए तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है क्योंकि पहले जहाँ USA से मैच हार गए तो कल के दिन USA के एक प्लेयर रस्टी थेराउन ने हारिस रॉफ पे बाल टैंपरी का रिजाम लगाया रस्टी थेराउन एक वक्त पे सौथ अफ्रीका के लिए खेलते थे आपने इनको कही न कहीं IPL में भी देखा होगा और अगर नहीं भी देखा है तो इस बात का इस बात से कोई लिए देना नहीं है फिलहाल मैं आपको बस ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जो रस्टी थेराउन है जो करेंटली USA के लिए खेलते थे अब ही T20 World Cup पे नहीं खेल रहे हैं लेकिन साउथ अफ्रीका से निकलने के बाद इन्होंने USA के लिए भी थोड़ा क्रिकेट खेला है तो बस में आपको ये बता रहा हूँ कि रस्टी थेराउन ने कल के दिन ICC को ट्विटर पे टैक करके लिखा कि आप लोग क्या इस बात को नोटिस भी नहीं करेंगे कि कि किस तरीके से पाकिस्तान के प्लेर्स लगातार बॉल टैंपरिंग कर रहे थे किस तरीके से जब भी वो रनब लेना शुरू कर रहे थे तो हलका सा अपने नाथनों से बॉल पे घिसाई कर रहे थे उन पे खरोचे मार रहे थे अगर आप लोग इनोटिस नहीं करेंगे तो कौन करेगा ये साफ साफ पाकिस्तान ने बॉल टैंपरिंग करी है चीटिंग करी है और इस चीश की सजा उनको मिलनी ही मिलनी चाहिए खर इससे आगे बढ़े तो भाई कल के दिन एक्स इंडियन क्रिकेटर अभिशेग नायर पहुचे तिदा रणवीर शो पे जो की क्रिकेटर्स क्रिकेट खेल रहे होते हैं तो क्या ऐसा होता है कभी क्रिकेट खेलते खेलते उनको घपा घप करने का मन हो जाता है घपा घप से आप मेरा मतलब समझ रहे होंगे मतलब भाई सच में ऐसा सवाल कोई कैसे पूछ सकता है वैसे रडवीर पे अक्सर ये इजाम लगते हैं भली थोड़े से मजा की अंदाज में लगते हैं कि कई बार ये ऐसे सवाल पूछ जाते हैं जिसे सुनके सामने वाले कमन शायद करता है कि भाई उटके पीट दूँ लेकिन भाई ये कैसा सवाल था हाला कि उन्होंने इस सवा पूरी बाते हैं क्योंकि अगर मैं शब्द बोल के यहां पर डिस्क्राइब करूंगा तो शायद मेरी ये वीडियो योड़ जाएगी हां सच में भाई ऐसी बाते हुई है तो टाइम मतवेश करो जल्दी से जाओ वो पूरी वीडियो तुमको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चनल करिकवाजी पर जो कि मैं पहली बता चुका हूँ वो है क्रिकेट की दुनिया का सबसे बक्चो टेलीग्राम चैनल जल्दी जाओ लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में जॉइन करो ये वीडियो टॉप पे पिन करके रखी है मातर एक से डेल मिनिट की है जाके एक बार तुम भाई रडवीर ने जो सवाल पूछा है वो सुनना फिर बदले में अभिशेग नाहर का जवाब सुनना भाई तुम्हारी हसी नहीं रुखेगी और तुम भी सोचोगे कोई ऐसा सवाल कैसे पूछ सकता है तो टाइम मत वेश करो जाके चेक आउट करो खर भाई जहां कुछी दिर पहले हम बात कर रहेते पाकिस्तान की तो भाई देखो पाकिस्तान भले ही USA से हार गई लेकिन पाकिस्तान के कैप्टेन बावर आजम ने एक बहुत बड़ा कारनामा कर दिया है ऐसा इतिहास रस दिया है जो आज तक कोई भी कैप्तान नहीं बाकि भाई यहां पर मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि कल के दिन ICC ने T20 World Cup History के Top 5 Biggest Upsets चुने जहां पांचवे नमबर पे था जब नीदरलैंड ने इंगलैंड को साल 2009 में हराया था फोर्थ नमबर पे वो मैस था जहां अफगानिस्तान में वेस्ट अंडीस को साल 2016 में हराया था तीसे नमबर पे था जब निबिंबिया ने शिलंका को साल 2022 में हराया था सेकंड नमबर पे था वो मैच जहां हाइल लैंड ने इंगलैंड को साल 2022 में हराया और पहले नमबर पे था वो मैच जो की हुआ है हाली में जहां USA ने अकिस्तान को हराया T20 World Cup 2024 में मत पकी टीमें मैंने अपसेट ने बताई, चाहे आईलैंड हो गई, निमंबिया हो गई, अफगानिस्तान हो गई, निदिलैंड हो गई, तो USA ने इन टीमों की कंपरेजन में ना के बराबर क्रिकेट खेला है, फई USA के जो most of the players हैं वो job करते हैं, उनका कोई contract तक नहीं है, कोई central contract नहीं है, तुमको पता है, USA के players को कितना रुपए मिल रहा है हर match का इस T20 World Cup में खेलने के लिए, मात्र 20,000 रुपए, हाँ सच में, मात्र 20,000 रुपए मिल रहा है, इंडियन करेंसी में बता रहा हूं, 20,000 रुपए एक match के लिए मिल रहा है, मतलब इतने रुपए तो भी T20 World Cup में, लेकिन पैसा मात्र मिल रहा है, इनको 20,000 और सोचो भाई, इस टीम ने पाकिस्तान को हरा दिया, तो एक तरीके से अपसेट तो है, लेकिन जिस तरीके से पाकिस्तान के हिष्टी रही है, और जिस तरीके से पाकिस्तान वो match के खेल रही थी, भाई, उस match को USA को जीदना चाहिए था, अगर पाकिस्तान वो match जीद जाती, वो असल में सबसे बड़ा अपसेट होता, कसम से बता रहा हूँ भाई, जब मैंने भी ये बास सुरीना की USA के हर प्लेयर को मात्र 20,000 रुपे मिल रहे हैं, T20 World Cup के पर मैच के लिए, भाई, मैं तो खुश हो गया पाकिस्तान को हराया, क्योंकि इससे कहीं न कहीं USA का जो क्रिकेट है और आगे जाएगा, और आने वाले वक्त में इन सबी प्लेयरों को थोड़ा और पैसा भी मिलेगा, और थोड़ी और इस्द भी मिलेगी, इससे आगे बढ़े तो देखो भाई, इंडिया ने T20 World Cup 2024 का ज भाई इतने जल्दी देखो अपना मन मत बनाया करो, थोड़ा सा टाइम दिया करो, थोड़ा सा भरोसा टिकाया करो, वो विराट को हुली है यार, वो चलेगा, वो ऐसे ऐसे मैचिस में ऐसी ऐसी परफॉरमेंस देगा, जहां पे भाई पूरी टीम घुटने टेक देगी, मै विराट कोहुली जब उस मैच में एक रन पे आउट हुए थे ना, तो वो टी-20 वर्ल्लकप के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा था, कि विराट कोहुली किसी टार्गेट को चेस करते हुए, सिंगल डिजिट स्कोर पर आउट हुए थे, वनना उससे पहले, जब भी विर कोहुली टी-20 वर्लकप में चेस करने के लिए उतरे हैं, पता है क्या बवाल मचा है, साल 2012 में जब पहली बार पाकिस्तान की खिलाफ वो चेस करने उतरे, तो कोहुली ने मारे 61 बॉल पे 78 नॉट आउट, उसके बाद साल 2014 में पाकिस्तान की खिलाफ जब फिर से चेस करने पिर साल 2014 में साउट अफरीगा की खिलाफ समी फाइनल में मारे चेस करते हुए 44 बॉल पे भर्तर नॉट आउट, साल 2016 में न्यूजिलैंड की खिलाफ चेस करते हुए 27 बॉल पे 23 रहन, साल 2016 में पाकिस्तान की खिलाफ 37 बॉल पे 55 नॉट आउट मारे, साल 2016 में ही ऑस्टलिया खिलाब 51 बॉल पे 82 नौट आउट मारे, साल 2021 में स्कॉट्लैंड के खिलाब 2 बॉल पे 2 रन मार के नौट आउट रहे, आउट नहीं हुए सिंगल डिजिट पे, लेकिन जैसा मैंने का पहली बार वो आउट हुए हैं, इससे आगे भी बढ़ें, तो साल 2022 में जो पारी खेली पाकिस्तान की खिलाब, जहां वो चेस कर रहे थे, वहां भी उन्होंने तिरपन बॉलों पे 82 नौट आउट मारे थे, इसलिए भाई ये पहली बार हुआ है, सोचो आज तक इतने T20 वर्ड का कोली ने खेले हैं, पहली बार हुआ है कि बंदा चेस करते हुए, सिंगल डिज होगा, वैसे क्या आप मेंसे भी कोई ऐसा है, जिसको लगता है कि या रोहित और कोहली की जगवा, रोहित और जैसवाल कोई ओपनिंग करने चाहिए, कोहली आके थोड़ा सा टीम का सामझत से भी गाड़ रहे हैं, जो भी आपका ओपीनियन है इस बारे में, अपना ओनिस् देखिएगा जिस वीडियो का जिकर मैंने वीडियो के बीच में करा था, जहां मैंने आपको बताया कि दा रडवीर शोपे, किस तरीके से रडवीर ने ऐसा अजीब सा घपा घप के बारे में सवाल पूछा, मतलब भाई बंदा डिरेक्टली पूछता है कि किर्केट खेलत खेलते हैं, इन लोग को ये भी मन करता है कि थोड़ा सा घपा घप हो जाता, तो और मजा आ जाता, मतलब दोनों का रिलेशन यहां पर पूछा है, बस एक डिट मिनिट की वीडियो है, जा कि वीडियो देखो, टॉप पे पिन करके रखिए, तुम्हारे ले टॉप पे पिन पक्चोट टेलिग्राम चैनल, जो चल दी जाओ, टाइम मत वेश करो, जॉइन करो, और उसके लावा क्या करना है, भाई तुमको पता है, बिना टाइम वेश करें, डिस्क्रिप्शन आउप इनकन में दियो, इलिक से प्रिंस भाई के टेलिग्राम चैनल को जॉइन करना है क्योंकि भाई क्रिगवाजी का टेलिग्राम चैनल तुमको मज़े करा सकता है, लेकिन भाई को पैसो से मज़ा होता है, वो मज़ा तुम्हें मिलेगा, प्रिंस भाई के टेलिग्राम चैनल पे, जो तुम तक पहुचाएंगे, एक्तम accurate prediction, सबसे पहले हर match की perfect prediction, बस उन prediction को उठाओ, मस्द फेंटेसी टीम बनाओ, और उन प्रिडिक्शन के बेसिस पे, मस्द भाई पैसा ही पैसा कमाओ, पाकि वीडियो पसंद आई लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, जैहिंद, धन्यवाद.